बढ़ी जानकारी यहां पर सामने आ रहे हैं आपको बता देए बढ़ी अपडेट जहां सचिन पाइलेट दिल्ली से जैपुर के लिए रवाना हो चुके हैं पाइलेट सडक मार्क के जरिये जैपुर के लिए रवाना हुए हैं कल रात को सडक मार्क से ही वो दिल्ली आये थे और आज शाम साथ बजे विधायक दल की बैठक में शामिल होंगे जब मुख्यमंतरी जैसल मेर से जैपूर लोटेंगे और विधायकों की बैठक लेंगे बड़ी जानकारी यहां पर आप तक पहुंचा रहे हैं बता दे कि सचिन पाइलेट सडक मार्क के जरिये दिल्ली से जैपूर के लिए रवाना हो चुके हैं कल रात दिल्ली से माफिचाओंगी जैपूर से दिल्ली भी वो सडक मार्क के जरिये ही आये थे और अब वो जैपुर के लिए रवाना हो चुके हैं शाम 7 बजे विधायक दल की बैठक में शामिल होना है सचन पालिट को राजस्थान कॉंग्रेस में जारी सियासत के आज बीज आपको बता दे विधायक दल की बैठक बुलाई गई है बैठक में राजस्थान के अगले नेतरत्व को लेकर चर्चा होगी शाम 7 बजे मुखिमंतरी आवास पर ये बैठक बुलाई गई है कॉंग्रेस और निर्दल्य विधायकों को राइशुमारी के लिए बुलाया गया है बैठक में वरिष्ट नेता, मलिकारजन खडगे और राजस्थान कॉंग्रेस के प्रभारी आजे माकन विशेश तोर पर शामिल होंगे पार्टी आलाकमान के निर्देशों के बाद मुखिमंतरी अशोग जैलोत ने सीएम के पद छोड़ने का मन बना लिया है और अशोग गयलोत के बाद राजस्थान का मुखिमंतरी कौन होगा कॉंग्रेस आलाकमान ने यही संदेश देने के लिए आज अब्जरवर के तोर पर खडगे और अजे माकन को जैपुर भीजा है दोनों नेता शाम साथ बजे विधायक दल की बैठक में पार्टी आलाकमान का संदेश सुनाएंगे और इस बात की पूरी संभावना है कि कुछ विधायकों को छोड़ कर अधिकांश विधायक आलाकमान के फैसले पर सहमती जताएंगे बैठक के बाद गेलोत मुख्यमंतरी के पद से स्टीफा दे सकते हैं और नवरात्री में नए मुख्यमंतरी को पद की शपत दिलाई जा सकती है नए मुख्यमंतरी के साथ जाती गत सियासी और भोगौले के समी करनों को साधनी के लिए दो डिप्टी सीएम भी शपत ले सकते हैं आज आपको बता दे विधायक दल की बैठक पर सब की नजरेटी की है और इसी बीच आपको बता दे हमारे ब्यूरो हेड सुशांत पारिक लाइब हमारे साथ जुड़ चुके हैं सुशांत सभी की नजरे अब इस बैठक पर टिकी हुई है बैठक में किसका नाम सामने आने वाला है हाला कि ये भी बताया जा रहा है कि दो डिप्टी सीम भी जाती गत्त तोर पे बनाये जा सकते हैं आने वाले चुनावों में जीत साधने के लिए क्या जानकारी मिल रही है आपको क्या कोच हो सकता है इस बैठक के अंदर देखिए आयूशी आज शाम होने वाली बैठक राजस्तान की सियासत के लिहाथ से बहुत मेहत्तकून है पिछले तीन दशक की अगर हम बात करें तो राजस्तान की राज़िती में भाशपार कॉंग्रेस में तीन बड़े निताओं का दबदबा रहा बेरोशिंग शेखावत हों कॉंग्रेस की बात करें तो अशोग घहलोत और बीजेपी में शेखावत के बाद वसुंदा राजे ये तीनों चेहरे हमने मुख्यमंत्री के तोर पर देखे हैं लेकिन एक लंबा वक्त आया है उसके बाद राजस्तान में मुख्यमंत्री के चेहरे में कॉंग्रेस के बीतार एक बदलाव होने जा रहा है और उस बदलाव का फैसला आज शाम होने वाली जो मुख्यमंत्री आवाज पर विधायक दल की बैटक है उस बैटक में लिया जाना है उस बैटक का एजेंडा एक तरीक से